सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को भी जरूर दबाएं। Hello and welcome to AD Education. मैं हूं अमित दीक्षित। तो फाइनली आपका 501 का पेपर हो चुका है और जैसा कि मैं वेट कर रहा था, अभी तक मैंने प्रतिक्रिया इस पर नहीं दी थी, कोई रिस्पांस नहीं दिया। आपकी क्या रिस्पांस आ रहा था, कैसा आपका पेपर रहा, किस तरह का 501 का रहा, उसका पेपर का एनालिसिस करने के बाद मैं आपसे बात करना चाह रहा था, तो मैं आपके सामने हूं। अब यहां पर जो मैं बात कर रहा हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट है आगे आने वाले पेपर्स के लिए, आप इसको जरूर देख लें। शिक्षकों से मैं उन लोगों को बहुत शुभकामनाएं देना चाहता हूं जिन्होंने ये बताया कि उनका पेपर अच्छा रहा, उनको लेक्चर से काफी फायदा हुआ, उनकी हेल्प हुई। तो आप ऐसे ही करें, आपकी पढ़ाई ही आपको सबसे ज्यादा काम देगी। टॉपिक्स आपको क्लियर होंगे तो आप किसी भी तरह के प्रश्नों को बनाने में सक्षम होंगे। यही सबसे बड़ी की है, सबसे बड़ी चाबी है Nios Deled के इस टफ कोर्स की। अब यहां पर जिन लोगों के पेपर अच्छे नहीं गए हैं, कई लोगों के ऐसे कमेंट आए जिन्होंने मुझे बताया कि क्वेश्चंस नहीं फंसे, जो गैस क्वेश्चंस हम देख के गए थे वो नहीं आए। तो देखिए, आप नेगेटिविटी में न मत जाइए। यहां देखिए, मैं फिर आपसे कहता हूं, जैसा शुरू से कहता आ रहा हूं, सबसे पहली चीज है कि आपको टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ के जाना होगा। अगर टॉपिक आपको पता होगा तो आप उसका हल कर पाएंगे। अगर आप सोचें कि केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का आधार लेकर जाएं और उन्हीं को सब कुछ मान कर जाएं, उनमें से ना फंसे और आप सोचें कि ये तो गलत हो गया हमारे साथ, तो this is very wrong mentality, एक गलत धारणा है ये। आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, गेस्ट क्वेश्चंस को अपना सपोर्ट के तौर पर लेके जाएं कि अगर आ गए तो वेरी गुड, हमारी लॉटरी लग गई, हम उसको कर लेंगे और अच्छे नंबर आ जाएंगे। लेकिन अगर नहीं है तो आपको जो पढ़ा गया टॉपिक का ज्ञान है किसी चीज को, वही वहां पर प्रश्न बनाने में आपको मदद करेगा। तो इस तरह की नेगेटिविटी से दूर रहिए, आप टॉपिक्स अच्छे से पढ़िए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको जो भी बताए जा रहे हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न, उनको जरूर देखें। मैं ये नहीं, अभी भी नहीं कहूंगा कि आप ना देख के जाएं, उनको देख के जरूर जाएं, लेकिन सिर्फ उतना ही आ, उनको मान के चलें कि अगर आते हैं तो दैट्स वेल एंड गुड, नहीं तो आपका टॉपिक का ज्ञान ही आपको मदद करेगा। क्योंकि सबसे बड़ी चीज आपको समझने की यह है कि Nios Deled का ये जो प्रोग्राम है ये पहली बार डिजाइन किया गया है, कोई 4-5 साल से या 10 साल से चलने वाला प्रोग्राम नहीं है। ये स्पेशली टीचर्स के लिए बनाया गया है, तो इनके कोई पेपर, कोई रेफरेंस अवेलेबल नहीं है। तो हम ये कह सके कि यार 5 साल के पेपर में ऐसा आया था तो अब इसमें से हम बता सकते हैं कि Nios ये प्रश्न तो पूछेगा ही पूछेगा। यहाँ जो भी प्रश्न आपको बताए गए हैं वो Nios के स्वयं पर जो मटेरियल था, जो टेस्ट थे, जो खुद सैंपल पेपर Nios ने बताए, जो भी उनका मटेरियल में दिया गया है, पीडीएफ जो उनके हैं उनमें दिए गए हैं। आप चाहें तो किसी भी यूनिट के आखिर में जाके देखें, ये सारे प्रश्न आपको मिलेंगे जो यहां बताए गए हैं। अगर उनमें से एन वक्त पर Nios कुछ परिवर्तन करता है। मैंने कई शिक्षकों से ये जानकारी ली कि उन्होंने बताया कि एमसीक्यू नहीं पूछे गए किसी सेट में। आ, कुछ ही ने बताया कि आ, कई तरह के चेंजेस थे, 150 वर्ड्स की जगह 250 वर्ड्स में 250 शब्दों में आपको किसी प्रश्न को लिखने को कहा गया। तो Nios ने खुद अपने कई चीज़ों में परिवर्तन कर दिया गया है। व्यवहारिक क्वेश्चन पूछे गए हैं, जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा था। अब यहां परेशानी ये आ रही है, जिन लोगों ने अच्छे से पढ़ाई की है उन लोगों को तो कोई दिक्कत नहीं आई, उन्होंने टॉपिक को समझा है तो वहां जो भी परिवर्तन हुए वो समझ गए, उन्होंने लिखा और अच्छा पेपर गया। दिक्कत सिर्फ उन लोगों को आई है जिन लोगों ने ठीक ठाक पढ़ाई की थी और प्रश्नों को देखकर सोचा कि इनमें से आ जाएंगे और नहीं आए तो वो उनका पेपर बिगड़ गया है। तो अब ये चीज आप ना करें। अब 502 के 503 के लिए ये आप सीख ले लें, आप टॉपिक्स को बनाना सीखिए। देखिए आपसे मैं एग्जांपल देता हूं, अगर आपसे पूछा गया कि बच्चे के अधिकारों के बारे में बताइए तो ये सीधा सीधा क्वेश्चन है। अगर आपको इससे मैं ऐसे पूछ लूं कि बच्चों के हितों की रक्षा के लिए सरकार ने क्या कदम उठाए हैं, अब क्वेश्चन वही है, इसको मैंने बदल दिया, इसमें आंसर आपको वही आएगा कि बच्चे के अधिकारों के बारे में ही पूछा जा रहा है, लेकिन आप इतना आकलन नहीं कर पाएंगे तो आपको लगेगा ये आउट ऑफ क्वेश्चन है या हमें वो क्वेश्चन नहीं आया जो पूछा गया है। तो इस तरह की चीजें भी Nios कर रहा है शुरू से और आगे भी करेगा। तो ये चीज अलर्ट रहें, टॉपिक को समझें और अच्छे से समझें, तो आप वहां परिवर्तन को समझने की कोशिश कोशिश करें कि प्रश्न में क्या पूछा जा रहा है, और जरूर लिख कर आएं। कुछ भी आपको उस टॉपिक के बारे में समझ में आता है लिख के आए, छोड़ के ना आए, नंबर कुछ मिलने की संभावना रहेगी। अपने इंटेलिजेंसी का इस्तेमाल करें। You are a teacher, आप एक शिक्षक हैं, यही आपको काम देगा। केवल डिपेंडेंट होके जाएंगे कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से आ जाओ वही पढ़ जाएं, तो वो आपको केवल हेल्प कर सकता है, पूरी आपकी मतलब पेपर निकालना निकाल नहीं देगा आपका। तो बी इंटेलिजेंट, बी मैच्योर, आप टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ें, कवर करें और क्वेश्चंस को समझने का प्रयास करें। दो और दो चार होते हैं, ये हम सभी जानते हैं, उससे हम जोड़ना नहीं सीखते। हम अगर जोड़ना सीख गए तो दो और दो चार भी जोड़ लेंगे, चार और चार आठ भी जोड़ लेंगे। इंपॉर्टेंट है जोड़ना सीखना। तो यहाँ क्वेश्चंस को बनाना सीखिए, प्रश्नों को बनाना सीखना ज्यादा महत्वपूर्ण है और इस तरह के नेगेटिविटी में ना जाएं। अभी भी क्वेश्चंस देख के जाएं इंपॉर्टेंट, अपने टॉपिक को सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण दें। Nios के मटेरियल में जिस तरह से पढ़ाया गया है, लेक्चर्स देखें, आपको सभी मिलेंगे और बेहतर लाभ लें। और यही मेरा सजेशन है 502 503 के लिए। अलर्ट रहें, निश्चिंत रहें, टफ आ रहे हैं पेपर तो अच्छी तैयारी आपको लेक्चर्स के जरिए होगी। तो this is my suggestion and आगे के लिए भी all the best for your exam. आगे भी मैं आपको और सजेशन देखा रहूंगा, तो आप जुड़े रहें AD Education से और लाइक करें, शेयर करें उस वीडियो को और सब्सक्राइब कर लें चैनल को। Thank you.